नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपना बेहर ही ख्याल दख रहे होंगे आज के वीडियो बड़ा ही खास और एहम है क्योंकि इस वीडियो में हम क्लास 12 की सबसे इंटरेस्टेंग पोएम अठिक आफ ब्यूटी का सेंटरल एडिया डिसकस करेंगे जिसके पोएट हैं इंगलिस लिटरेचर के सबसे बहतरीन रोमेंटिक पोएट्स मैंसे एक मिश्टर चौर्ड कीट्स फ्रेंड्स इस पोएम के जरिये पोएट हमसे कहना चाहते हैं कि I think of beauty is joy forever जो सुन्दर वस्तु है वो हमेशा से लोगों को खुशी देती है आनद देती है चैन देती है शुकून देती है वो हमें यह भी बताना चाहते हैं कि सुन्दरता हमेशा लोगों को रहत भी देती है मैं यहाँ पर कहना जरूर चाहूंगा फ्रेंड्स कि लता मंगेशकर, मुहम्मद रफी, किशुर कुमार, आशा गुसले, मुकेश, महंदर कपूर, मन्नाडे यह वो खुस्तुरत आवाजे हैं जिनकी सुन्दरता कल भी थी, आज भी है और कल भी रहेगी एक सौंक तो आपने सुना ही होगा मुहम्मद रफी सहब का मेरी महबत जवा रहेगी, सदा रही है, सदा रहेगी डान ब्रेडमेन, सुनिल गवासकर, सचिन दंदुलकर की बनलेबाजी ने लोग को हमेशा ही मतासिर किया है और करते रहेंगे, शेन बॉन की बॉलिंग, वसीम अकरम की गैनवाजी, इसने लोगों को दिवाना बनाया था और यह हमेशा होता रहेगा फ्रेंड्स, यह सब एक्जामपल्स इसलिए दिये हैं कि सची संदर्ता सिर्फ फिजिकल ब्यूटी नहीं है यह संदर्ता है लोगों के हुनर की संदर्ता यह संदर्ता है उस हुनर से तराशी हुचीजों की संदर्ता जैसे ताज महल कल भी था खुबसूरत और आज भी है और कल भी रहेगा फ्रेंड्स, पोईट हमें ये भी बताना चाहता है आखिर में जो मैंने अभी एक्जामपल्स दिये कि सची सुन्दरता है ये सन, मून, स्टार्स, रीवर्स, माउंटेंस, ओशियन, ये नदियां, ये समुंद्र, सूरज, चांद, सितारे ये है सची सुन्दरता ये प्रकृति है सची सुन्दरता जो कल भी खुबसूरत थी आज भी है और कल भी रहेगी मुझे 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 रफी साब का एक गीट जरूर याद आ गया है ऐसे मौके पर जो शायद इस पोईम के सेंटरल आइडिया से ही इंस्पायर होके लिखा गया होगा कि आने से उसके आये बहार बड़ी मस्तानी है बेरी महबूबा लास्ट में वो बताते हैं कि कौन है ये तो वो कहते हैं रुतिय सोहानी है बेरी महबूबा ऐसे ही मिश्टर जॉन कीट समय बताते हैं सची सुन्दर्था जिसका वो जिक्र कर रहे हैं वो किसी फेस या किसी ऐसी चीज की सुन्दर्था नहीं है जो समय के साथ खत्म हो करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें, संजीब पोस्वामी, नमस्कार.